इस गाइस ये जो मैं अभी रिकमेंड करने जा रहा हूँ आपको, काफ़ी अच्छा स्टॉक है और मनोरमा इंडस्ट्रीज़ लिमिटेड स्टॉक का नाम है। ये जो कंपनी है ये प्रोड्यूस करती है, मैन्युफैक्चर करती है guys butter made from exotic seeds and nuts. तो एक अलग तरीके का ये जो है बटर प्रोड्यूस करती है कंपनी। सो इसके अलावा बात करते हैं इसके मार्केट कैप की, तो आप देखेंगे कि बारह सौ इकहत्तर करोड़ का मार्केट कैप है कंपनी का और कंपनी का पचास पर स्टॉक का पी है, इंडस्ट्री पी के आसपास ही है गाइस। आर ओ सी की बात करें तो तेरह परसेंट का है, आर ओ ई की बात करें ग्यारह परसेंट का है, दो सौ छत्तीस रुपये का स्टॉक का बुक वैल्यू है। करंट प्राइस अभी एक सौ छः, एक सौ छियासठ, एक हज़ार छियासठ पे ट्रेड कर रहा है स्टॉक और पंद्रह सौ पैंतीस परसेंट, पंद्रह सौ पैंतीस का जो है ये स्टॉक हाई लगा चुका है। तो ऑलमोस्ट फोर्टी फाइव फिफ्टी परसेंट के आसपास आपको स्टॉक, आपको सॉरी गाइस, आपको अभी ये ट्वेंटी फाइव से थर्टी परसेंट के प्रॉफ आपको गिरावट में मिल रहा है, करेक्शन में मिल रहा है। तो अच्छी खासी वैल्यूएशन पे आपको मिल रहा है। छः महीने में कुछ खास रिटर्न नहीं दिए इसने, तीन महीने भी कुछ निगेटिव रिटर्न दिए हैं। डेट कंपनी पर डेढ़ सौ करोड़ का है गाइस। अब बात करते हैं इसके चार्ट की। पहले मैं ओवरऑल आपको मैक्सिमम इसका चार्ट लेके जाऊंगा, ले, लेकर जाऊंगा। आप देखेंगे कि कंपनी का जो स्टॉक है गाइस वो अप ट्रेंड की तरफ ही था, बट अभी जो है काफ़ी कंसोलिडेट हुआ है, टू हंड्रेड डी एम ए के भी नीचे आ चुका है और अब वापस मूवमेंट इसमें आने वाली है इस स्टॉक में। रीज़न है उसके पीछे कि इसके रिजल्ट्स और गाइस अभी जो जिस तरह से ये इसमें बाइंग आ रही है उसको मैं देख के कह सकता हूँ कि बाकी भी पैरामीटर्स मैंने चेक किए हैं तो आपको अच्छे खासे प्रॉफिट ये short term में ये स्टॉक दे सकता है। सो मनोरमा इंडस्ट्रीज़ का आप देखेंगे सेल्स अस्सी करोड़ की दर्ज की है कंपनी ने, जो पिछले साल मात्र इकहत्तर करोड़ की थी, तो काफ़ी अच्छी सेल्स ग्रोथ हुई है कंपनी की। इसके अलावा अगर हम नेट प्रॉफिट की बात करें तो जो छः करोड़ सत्ताईस लाख की थी पिछले साल, अभी पाँच करोड़ पचासी लाख की हो चुकी है। थोड़ा सा उन्नीस बीस हुआ है, बट कोई ऐसा बड़ा मेजर इशू नहीं है गाइस। इसके अलावा बात करते हैं कि कंपनी जो है प्रॉफिट, प्रॉफिट मेकिंग कंपनी है, कोई लॉस मेकिंग कंपनी नहीं है गाइस, आप जैसा आप देख रहे हैं। इसके अलावा आप रिजर्व्स देखेंगे कि कंपनी के पास स्ट्रॉन्ग रिजर्व दो सौ उनहत्तर करोड़ के रिजर्व्स हैं और एक सौ तिरपन करोड़ का कंपनी पे डेट है। तो कोई बड़ा, एक बड़ा इश्यू नहीं है गाइस, अच्छी खासी सेल्स जनरेट कर रही है, प्रॉफिट मेकिंग कंपनी है, लॉस मेकिंग कंपनी नहीं है। आप देखेंगे कि 57% से ज़्यादा की प्रमोटर्स की हिस्सेदारी है, 2.44% की जो है एफ I I की हिस्सेदारी है, 3.46% जो है डी I I की स्टेक है जो हाल ही में इंक्रीज़ हुई है। इसके अलावा जो है पब्लिक की होल्डिंग है वो 36% से ज़्यादा की है, 37% के आसपास। सो मनोरमा इंडस्ट्रीज़ लिमिटेड स्टॉक को आप बाय करके चल सकते हैं। short term में आपको ये स्टॉक 1100 के लेवल दिखा सकता है, आप मनोरमा इंडस्ट्रीज़ को बाय कर सकते हैं। अब गाइस मैं सेकंड स्टॉक की तरफ लेके जा रहा हूँ आपको, जो मेरी सेकंड रिकमेंडेशन है इस वीडियो में। सो बात करते हैं इस स्टॉक की।
आप में से काफ़ी लोग जानते होंगे गाइस कि किंग्स इंफ्रा वेंचर्स लिमिटेड जो है ये सी फूड प्रोसेसिंग उनको उनको, उनकी ये एक्सपोर्टिंग करती है। जिस तरह से विस्तार अमर, आप देखेंगे विस्तार अमर भी ऐसा ही बिजनेस में है। तो कि विस्तार अमर्स का, अभी विस्तार अमर का कॉम्पिटिटर है ये Kings Infra Ventures Limited. Sea food processing and exporting में डील करती है कंपनी। बहुत छोटे से मार्केट कैप की कंपनी है, 230 करोड़ की। और अभी ये इंडस्ट्री पी के कंपैरिजन में अभी थोड़ा सा ओवर वैल्यूड है, बट फ्यूचरिस्टिक कंपनी है गाइस, तो आपको अच्छे खासे रिटर्न ये स्टॉक दे सकता है। 9.95% का आर ओ सी है। आर ओ ई की बात करें तो 7.67% का आर ओ ई है। बुक वैल्यू 13.8 की है और अभी स्टॉक का प्राइस 97 पर ट्रेड कर रहा है। 124 का स्टॉक हाई लगा चुका है। कंपनी पर जो है 21 करोड़ का डेट है। 6 महीने में 25% रिटर्न दिया है कंपनी ने, स्टॉक ने, और 3 महीने में निगेटिव रिटर्न दिए हैं इस कंपनी ने। इसके अलावा बात करें अगर कंपनी के रिजल्ट्स की तो आप देखेंगे गाइस कि कंपनी की सेल्स जो है वो 14 करोड़ की सेल्स जनरेट की है कंपनी ने, जो कि पिछले सितंबर क्वार्टर के कंपैरिजन में काफ़ी ज़बरदस्त की है। ऑलमोस्ट दो गुने के आस, आसपास ही करी है, दो गुने से थोड़ा कम की है, बट ऑलमोस्ट अच्छी खासी सेल्स जनरेट की है एट्टी टू नाइन्टी परसेंट के आसपास। नेट प्रॉफिट की बात करें तो जो अड़सठ लाख की सिक्सटी एट लैक्स की जो नेट प्रॉफिट थी कंपनी की, अब बढ़कर एक करोड़ सत्ताईस लाख की हो चुकी है, one crore twenty seven lakhs की। तो अच्छी खासी कंपनी ने नेट प्रॉफिट दर्ज किया है गाइस। प्रॉफिट मेकिंग कंपनी है, कोई लॉस मेकिंग कंपनी नहीं है ये। इसके अलावा अगर हम बात करें कंपनी के रिजर्व्स की तो आप देखेंगे कि 8 करोड़ के आसपास की कंपनी के पास रिजर्व्स हैं। बोरोइंग जो है वो 21 करोड़ की है, तो बट मेजर इशू नहीं है गाइस। कुछ 10 करोड़ के आसपास का जो गैप आ रहा है आप उसको देख सकते हैं कि कंपनी जो है सेल्स भी जनरेट कर रही है तो जो 14 करोड़ के आसपास की कर रही है, तो कोई बड़ा मेजर इशू नहीं है गाइस। अगर ऐसे ही अच्छे रिजल्ट्स पेश करती रही कंपनी तो बहुत जल्दी डेट फ्री भी आपको होती हुई दिखाई देगी। इसके अलावा मैं बात करूं अगर प्रमोटर्स की होल्डिंग की तो आप देखेंगे कि 71% से ज़्यादा की हिस्सेदारी है प्रमोटर्स की, पब्लिक की होल्डिंग मात्र 28% की है, तो काफ़ी ज़बरदस्त प्रमोटर्स होल्डिंग भी है। तो किंग्स इंफ्रा वेंचर्स में आप स्टॉक इसको इसके बाय कर सकते हैं कुछ स्टॉक्स, और आपको जल्दी ये 120 से 130 के लेवल दिखा सकता है किंग्स इंफ्रा वेंचर्स। तो दोनों ही स्टॉक जो मैंने आपको बताए गाइस, मनोरमा इंडस्ट्रीज़ और मनोरमा एंड जो सेकंड स्टॉक है गाइस किंग्स इंफ्रा, जैसा कि मैंने आपको बताया, तो इसके स्टॉक आप बाय करके चल सकते हैं। Thank you so much guys for watching this video and also do your own analysis before you invest in this in these recommended stocks. Thank you so much.